नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली भारत ने चाइना को डिप्लोमेटिकरी ख़देर दिया है नेपाल के अंदर, हुआ कुछ ऐसा है कि नेपाल 2017 के अंदर बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव के अंदर जुड़ा था, हाला कि बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव के इंप्लिमें रोड इनिशेटिव के इंप्लिमेंटेशन प्लान को साइन कर देगा, बट भारत के डिप्लोमेटिक एफर्ट के कारण ये चीज नहीं हो पाई, जिसके बाद बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव के अंदर नेपाल जुड़ा तो है, पर अभी तक चाइना का कोई भी इंफ इनिशेटिव के तहट नेपाल में शुरू नहीं हो पाया, और इसके अंदर भारत की डिप्लोमेटिक का एक इंपोर्टेंट रोल देखने को मिलता है, अब भारत ने इचीज किस तरीके से नेपाल के अंदर की, इसे मैं चुबे दिटेल में आप लोगे साथ में चर्चा क अनिशेटिव के अनुसार इंडिया के टॉप एजूकेटर द्वारा, वो भी एक ऐसे प्लेटफॉर्म से जहां से टॉप अपस निकलें, आप क्लियली यहां पर देख सकते हैं, अन अकेडमी से कई सारे टॉपर्स जो हैं, उन्होंने इस बार UPAC, CAC को कौलिफाई किया, और आप ध्यान से देखना तो यह किसी टेस्ट्री या इंटर्व्यू गाइडेंस प्रोग्राम के बच्चे नहीं हैं, बलकि हमारे प्लेटफॉर्म पर पढ़े हुए बच्चे है तो आप भी अगर अपने आपको UPAC में सिलेक्ट होता देखना चाहते हो, तो आप अन अकेडमी के उपर बिल्कु से जुड़ सकते हो, अगर आपको आफ्लाइन सेंटर में जॉइन करना है, तो नीचे कमेंट के अंदर मैंने एक लिंक दी हुई है, उस लिंक को क्लिक करना, उसको फिल आउट कर देना, हमाई टीम आपको रीच आउट करेगी, चलिए दोस्तों समयने का प्रयास करते हैं, आपको क्या हुआ, रीसेंटली, 16 नेपाल चाहिना डिप्लोमेटिक कंसल्टेशन मेकेनिजम के तहत, तीन दिन की विजट, चाहिना के वाइस फॉरेन मिनिस् के इंप्लिमेंटेशन प्लान को साइन कर दे, बट हुआ कुछ ऐसा कि नेपाल ने इस इंप्लिमेंटेशन प्लान को फिर से रिजेक्ट कर दिया है, अब ये लगातार जो चाहिना को रिजेक्शन फेस करने को मिल रहे हैं, 2020 के बाद से 2024 तक, इसके अंदर एक इंपॉर्ट पूरे, एशिया, योरॉप और अफरीका को आपत में कनेक करना चाहता था, जिसके लिए इसने अलग-अलग देशों के साथ में अलग-अलग मीटिंग की, जिसके बाद लगबख 71 कंट्रियां, बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव के अंदर जुड़ी, अधिकते कंट्रिय के साथ में बेल्ट एंड डोड इनिशेटिव होता, तो उनके साथ में अलग-अलग एग्रिमेंट होते हैं, होता कुछ ऐसा कि सबसे पहले कंट्रियों को कहा जाता है कि आप बेल्ट एंड डोड इनिशेटिव में जुड़ जुड़ी, उसके बाद चाइना फिर कई सारे प्रपोस करता, बताता कि आपके इस शहर में हम एयोपोर्ट बना देंगे, इस शहर के अंदर हम पोर्ट बना देंगे, इस शहर के अंदर ये कर देंगे, इसके अंदर हम लोग इतनी फंडिंग करेंगे और आप लोग इतनी फंडिंग करना, क्योंकि हर एक कंट्री के अप जब Belt and Road Initiative का implementation plan sign होता है उसके बाद ही BRI उस country के अंदर सही माइने में implement होना शुरू होता है और China उस country के अंदर infrastructure डेवलब करता है according to this plan अब हुआ कुछ ऐसा के 2017 के अंदर नेपाल ने Belt and Road Initiative को जोइन किया जैसे ही नेपाल ने Belt and Road Initiative को जोइन किया इंडिया के अंदर घबराज शुरू हो गई क्योंकि Benton Road Initiative इंडिया की sovereignty के उपर threat था ये भारत पो शुरुआती समय में ही समझा चुपा था 2015 के अंदर Benton Road Initiative के तहर चाइना पाकिस्तान एकोनोमिक कॉल्डोर बना था जो की भारत के गिलगिट बालकिस्तान से जाता है जो की भारत की sovereignty के उपर threat था ऐसी condition में भारत ने completely इस Benton Road Initiative को reject कर दिया था और भारत ने इस Benton Road Initiative का विरोध करना भी शुरू कर दिया था 2017 में जैसे ही नेपाल Benton Road Initiative का पार्ट हुआ उसके बाद भारत ने अपना रोल प्ले करना शुरू किया 2017 के बाद 2020 में चाइना का implementation प्लान आना था Benton Road Initiative का नेपाल के अंदर अब इसी बीच में यह जो ढ़ाई साल का समय भारत को आपर मिला भारत ने इस समय पर इतने भी political leaders हैं economists हैं, bureaucrats हैं, diplomats हैं academia है, media है civil society है जो नेपाल में exist करती हैं इन सब को बताया कि चाइना का Belt and Road Initiative कुछ नहीं केवल और केवले debt trap जो आने वाले समय में आप लोगों को loan के अंदर डुबा देगा नेपाल के लगबग हर एक वेक्ति के अंदर भारत ने दर का माहुल क्रियेट कर दिया Belt and Road Initiative के लिए अब 2017 के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने Belt and Road Initiative को साइन किया था वो थे दहल उसके बाद में अगले जो प्राइम मिनिस्टर बने उनका नाम था शेर बहादूर जूबा और शेर भादूर जूबा जब प्राइम मिनिस्टर थे नेपाल के उस समय पर भारत ने Belt and Road Initiative के खिलाफ awareness campaign नेपाल के अंदर करना शुरू कर दिया उसके बाद 2018 में KP Oli नेपाल के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं इस समय पर उमीद होती है कि चाइना का Belt and Road Initiative का implementation plan आएगा और KP Oli हो सकता है उसके उपर sign कर दे क्योंकि इनका stand अधिकतर anti-India उस समय पर देखने को मिल रहा था पट इसी समय पर किस्मत ऐसी काम कर गई कि थोड़े समय बाद COVID-19 आगया और COVID-19 के आने की वैसे कोई implementation plan उस समय पर आया नहीं फिर 2020 के अंदर implementation plan लाया तो गया पर नेपाल ने उसके उपर sign नहीं किया तो कि उस समय पर COVID-19 का समय था नेपाल के priority कुछ और थी जुलाई 2021 के अंदर वापस से शेर बहादूर ग्यूबा नेपाल के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं और जैसे ये प्राइम मिनिस्टर बनते हैं भारत वापस से Benton Road Initiative के खिलाफ awareness campaign शुडू कर देता है जिसके बाद चाइना कई सारे implementation plan लेके आता है नेपाल के सापने पर नेपाल के अंदर अब डर का माहूल था नेपाल को लग रहा था कि ऐसा ना हो जैसा शृलंका के अंदर हुआ है शृलंका के अंदर जिस तरीके से हम्बन तोटा पोर्ट चाइना ने 99 साल के लिए lease पे ले लिया और जिस तरीके से शृलंका को debt trap में चाइना द्वारा फसाया गया इसा नहों नेपाल भी इसी तरीके से ड़क्टरप में फज़ जाए ऐसी कंडिशन में जब चाइना के डिप्लोमेट नेपाल पहुँचे और उन्होंने कहा के चलो हम बेल्ट अंड रोड इनिशेटिव के इंप्लिमेंडिशन प्लान को डिसाइड कर लेते हैं उसके बाद मे कहते हैं कि कोई भी इन्फराशक्चर प्रान जो चाइना द्वारा नेपाल में BRI के तहद बनाया जाएगा उसके लिए चाइना पैसे देगा वो चाइना का पैसा लोन के रूप में नहीं बलकि ग्रांट के रूप में होना चीए मतलब उस पैसे को हम रिटन नहीं या उसके अंदर इंटरेस्ट रेट वैसे होने चाहिए जैसे वर्ल बैंक, आईएमेग जैसे मल्टी लेटरल डेवलप्मेंट बैंक के इंटरेस्ट होते हैं यानि की लगबग 1% के आसपास इंटरेस्ट की बात इन्होंने की इसके अलावा जैसे ही इंफ्राशक्चर प्र अंदर नेपाल ने इस देखी थी जैसे सिंगापूर के अंदर शेलंका के अंदर होता यह चाइना कईको पैसा दे देता है को हम करेंगे अ ऐसा चाइना ने कहा दिया चैनी इस एरपोल्ट को बनानेे के लिए चाइनेजू Tomorrow दे ौच फिर Chinese company बहुत साड़ा गला आइटम इस airport के अंदर यूज करेगी या फिर इसके अंदर कुछ अच्छा काम करेगी नहीं corruption बहुत ज़्यादा करेगी जो 100 करोड के अंदर airport बनना होता है उसको 200 करोड के अंदर बना के देगी जिसके बाद जिस country के अंदर अगर ये airport बना वो country के ओपर डेप्ट बढ़ता जाएगा ये सब चाइना कैसे करेगा अपनी Chinese company के जरिए तो नेपाल ने इसके खिलाव भी एक proposal रखा इसने ये कहा कि हम implementation plan तभी sign करेंगे जब project Chinese company को नहीं बलकि auction के जरिए नेपाली कंपनियों को दिया इन तीन condition को जब रखा तो चाइना को लगा हमारा तो कोई benefit नहीं है इस चीज़ में ऐसी condition में चाइना ने इन सही चीज़ों को reject कर दिया जिसके बाद नेपाल को ये बास समझ में आ गई कि यार चाइना जो है वो कुल मिला के हमको debt trap में भखाना चाहता है क्योंकि हम बहुत ज़रा इसी चीज़ तो मांगी रहे हम तो वही कह रहे है कि जो multilateral development bank के अंदर ब्याज रहता है वो दो और हमारी कमपनियों को allow करो इस infrastructure project के लिए पर चाइना उसके लिए agree नहीं कर रहा है इसका मलब चाइना जो है उसके मन में खोट है और इसी चीज़ से नेपाल के दिमाग में ये बात भी clear हो गई कि भारत जो belt and road initiative के खिलाफ awareness campaign चला रहा था वो बिलकुल सही था इवन पोखरा एयरपोर्ट ने भी एक important role play किया देखो पोखरा एयरपोर्ट नेपाल के अंदर चाइना द्वारा ही बनाया गया था इसके अंदर लगबग 305 million dollar लगे थे जिसमें से 215 million dollar चाइना ने दिये थे और चाइना ने इसके लिए ब्याज दिया था लगाया था जिसके कायन से shady construction हुआ, cost बहुत ज़्यादा लग गई और इसकी वैसे नेपाल का बहुत ज़्यादा नुक्सान हुआ नेपाल के उपर overall group से depth बढ़ गया अब नेपाल का कहना यह है चाइना से कि जो depth है इसे आप grant के अंदर convert कर दो अगर चाइना इसे grant के अंदर convert नहीं करेगा तो नेपाल के पास इतना पैसा ही नहीं को चाइना को लोटा दे एसी condition में नेपाल को यहाँ पर default करना पड़े और अगर नेपाल यहाँ पर default करता है तो overall group से नेपाल की economy down जाएगी इन साही चीजों के बावजूद भी चाइना ने नेपाल की एक निमानी और चाइना का कहना था नेपाल से के आप हमको पूरा पैसा दो जिसके बाद नेपाल को एच इच क्लियर हो गई के belt and road initiative के तहट चाइना जो है वो depth trap के अंदर फसाना चाहता है इंडिया जो नेपाल को कह रहा था वो बिलकुल सही है जिसके बाद चाइना द्वारा कई सारी कोशिश की गई कि BRI के implementation plan को नेपाल के अंदर sign करा दिया जाए बट अब ये sign नहीं हो रहा है इवन क्योंकि शेर बहादूर ज्यूबा द्वारा एक minimum criteria आपर set कर दिया गया कि ये criteria होगा तभी हम BRI के implementation plan को sign करेंगे अब आने वाले कोई भी leader चाहे वो फिर केपी ओली हो या फिर दहल हो कोई भी हो अगर वो इससे ज्यादा rate के अंदर चाइना से belt and road initiative के अंदर deal करते हैं तो वो फिर उनके political career के लिए भी हराब होगा और साथ में नेपाल के interest के भी खिलाफ होगा ऐसी condition में minimum standard set हो चुके अब कोई भी नया leader आता है तो वो नया leader इससे कम rate में नेपाल चाहिना से बात करने के लिए तयार नहीं होता इवन अभी आप देखते हो तो पुष्पा कमल दहल लीडर है नेपाल के और जब ये leader देखने को मिल रहा है तो इन्हों नहीं शुरुआत के अंदर belt and road initiative को sign किया था बट उसके बावजूद भी इन्होंने सेम condition रखी है जिसको चाइना ने अभी तक नहीं मानी जिसके कारेंट से belt and road initiative के implementation प्लान को अभी तक नेपाल के अंदर sign नहीं किया गया आप लोग को साही बाते समझ में आई होंगी लेक्षे अच्छा लगाओ तो लाइक करना लेक्षे बहुत च्छा लागाओ तो नीचे अच्छे टेन कमेंट करना यूप एसी की तैयारी करना इंडेके टॉप एजुकेटर से अफ्लाइन के अंदर जोड़ना तो आप लोग चमे से बेंदाओ देँ कारना लेक्षे बाते से में आप।यर से टॉप एस में आपना उना वटा लेक्षे पयाओ बाते सा.